Yes, we are live now. Hello friends, this is Himanshi and welcome to Let's Learn. तो आज बात करेंगे एक बहुत ही प्यारी सी न्यूज़ कहेंगे जिसमें ऑफलाइन एग्जाम है, कई लोग ऑनलाइन से डरते हैं और जितने भी लोग दिल्ली में नौकरी करने में इंटरेस्टेड होते हैं मुझे लगता है उतने ही लगभग चंडीगढ़ में भी नौकरी करने में इंटरेस्टेड होंगे, क्योंकि जो प्राइमरी टीचर की वैकेंसी है कुछ तीन सौ वैकेंसी के आसपास हैं, दो सौ तिरानवे चंडीगढ़ में, और यूनियन टेरिटरी है, प्लांट सिटी है, बढ़िया एकदम बयालीस सौ ग्रेड पे की जो आपकी सरकारी नौकरी होती है कहीं भी प्राइमरी टीचर के लिए, वही सेम चीज़ है। तो एक अच्छा मौका है, अगर अलग अलग स्टेट में हमें कहीं भी मौका मिल जाए और एक बार पहले एक नौकरी ले लें, उसके बाद अपने मन की चीज़ें होती रहें, तो उस हिसाब से एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी मैं इसको कहूँगी कि अगर आप तैयारी कर रहे हैं अपने टाइम से तो आपके पास मौका है खुद को प्रूव करके फटाफट से एक जॉब लेने का और एक जॉब सिक्योर करके फिर आपका जहाँ मन करे फिर आप बाद में जब जब वैकेंसी निकलें, क्योंकि मौके ही कम मिलते हैं अगर देखा जाए तो। स्टार्ट करते हैं कि क्या क्या चीज़ें हैं इसमें। बीएड वालों को भी एलिजिबल किया है प्राइमरी टीचर के लिए। इसके अलावा जो आपका सीटेट अपीयरिंग है उनको नहीं माना है कि भाई अपीयरिंग नहीं, पास चाहिए उनको। दूसरा पेपर ऑफलाइन है, पॉइंट टू फाइव की नेगेटिव मार्किंग है, डेढ़ सौ नंबर का पेपर है। मजे की बात इंटरव्यू नहीं है, है ना। आ, मेरे कुछ फ्रेंड्स जो पहले उन्होंने ये वाले एग्जाम को क्लियर किया हुआ था, तो मुझे जैसा याद है, मुझे ये याद आ रहा है कि पहले इंटरव्यू हुआ करता था इस वैकेंसी में, अभी वो चीज़ नहीं है इस बार। तो एज Eligibility, एग्जाम पैटर्न और एज का भी अच्छा रिलैक्सेशन है, इक्कीस से सैंतीस वर्ष तक, थर्टी सेवन ईयर्स तक भी। तो समझते हैं ये department of education Chandigarh administration. तो कल ये वैकेंसी आपकी नोटिफिकेशन ये आउट हुआ था और इसमें सारी डिटेल्स हैं, क्या क्या चीज़ें एक एक करके समझने का प्रयास करते हैं। ये आपका नोटिफिकेशन है, बीस जुलाई से आपके जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो शुरू हो जाएंगे और चौदह अगस्त तक आप ये फॉर्म्स फिल कर पाएंगे। यही चंडीगढ़ एजुकेशन की वेबसाइट पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, ये आपको Telegram Channel पे ऑलरेडी मैंने अवेलेबल करा दिया है। तो स्टार्ट करते हैं एक एक करके क्या क्या चीज़ें हैं, बहुत ही शॉर्ट में समझेंगे। अगर मैं बात एज की करूं तो आप इक्कीस साल मिनिमम आपकी एज होनी चाहिए और मैक्सिमम सैंतीस साल। कब तक? फर्स्ट जनवरी दो हज़ार तेईस तक आप मिनिमम, मतलब आपकी उम्र जो है वो इक्कीस साल एटलीस्ट हो चुकी हो, बीस के नहीं हो आप होपफुली, और सैंतीस साल से एक्सीड ना की हो, यानी अड़तीस के ना हुए हो। कब? एक जनवरी जो जा चुका है दो हज़ार तेईस में, तब से काउंट होगा। Eligibility की अगर हम बात कर रहे हैं तो सिंपल वही तरीका है, जो भी आपका डिप्लोमा या डिग्री है, मतलब जेबीटी जूनियर बेसिक ट्रेनिंग जिसको हम कहते हैं, या फिर डीएलएड आपने किया है, बीएलएड किया है। इसके अलावा अगर हम बात कर रहे हैं आपका बीटीसी, जो भी डिप्लोमा कोर्सेज होते हैं, इवन मुझे लगता है डीएड वाले भी कर पाएंगे, क्योंकि इसमें अलग से इन्होंने ऐसा नहीं लिखा कि स्पेशल एजुकेशन वो अंडरस्टूड होता है बहुत जगह पे, वो लगभग सभी जगह पे अप्लाई कर पाते हैं। तो वो मैं अज्यूम करके चल रही हूँ कि वो लोग भी फॉर्म फिल कर पाएंगे जिन्होंने स्पेशल बीएड या स्पेशल ये किया होगा। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं, यहाँ साथ में एक चीज चाहिए, कंप्यूटर का एक कोर्स चाहिए, कुछ एटी आवर्स का I think triple C करके, तो वो आप जरूर उसको सिक्योर करने की कोशिश करें, क्योंकि अब जमाना बदल रहा है, न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई है जब से ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी स्किल्स की ये बात कर रहे हैं, तो डिजिटल लिटरेसी इनको चाहिए, तो एक ट्रिपल सी का कोर्स या तो कर लीजिए कहीं से अभी से, वो तीन महीने अभी हैं हमारे पास मिनिमम अगर एग्जाम लेने की बात करें तो। एग्जाम पैटर्न की बात करें तो डेढ़ सौ नंबर का पेपर है, पॉइंट टू फाइव की नेगेटिव मार्किंग है, यानी एक बटा चार, मतलब सही किया तो एक नंबर, गलत किया तो पॉइंट टू फाइव गए।
तो समझते हैं मिनिमम सिक्स फोर्टी परसेंट यहाँ पे सिक्योर करना है आपको, डेढ़ सौ में से एटलीस्ट सिक्सटी आने चाहिए, नहीं तो पेपर चेक नहीं होगा। मेरिट की बात तो दूर की है, तो बाद में मेरिट लगेगी। बहुत ही सिंपल से इन्होंने एक चार पेज में खत्म कर दिया नोटिफिकेशन, बहुत ज़्यादा कहानियां नहीं गाई हैं, घुमाया नहीं है आपको, है ना। तो 20 जुलाई से आपका ये फॉर्म फिलिंग स्टार्ट होगी, 14 अगस्त तक चलेगी। ऑनलाइन आप फॉर्म फिल करेंगे, पेपर ऑफलाइन होगा, रिटन एग्जाम लिखा हुआ है, ऑनलाइन मोड में कहीं भी जिक्र नहीं है। तो हम ये मानेंगे कि ऑब्जेक्टिव बेस्ड जो एमसीक्यू बेस्ड डेढ़ सौ नंबर का पेपर ओएमआर शीट भरने वाला। बीएड अगर आपने किया है, मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स आपके रहे हैं ग्रेजुएशन में, प्लस आपका बीएड या फिर डीएलएड, बीटीसी, कोई भी कोर्स आपने टीचिंग ट्रेनिंग का किया है, प्लस सीटेट अपीयरिंग वालों को यहाँ पे अलाउ नहीं किया है। बट यदि आप सीटेट पास कर चुके हैं, सीटेट पास कर चुके हैं आप, पहले से आपके पास सर्टिफिकेट है, तो ऑफकोर्स पेपर वन ही मांगेंगे, क्योंकि प्राइमरी के लिए पेपर वन ही चलता है। तो बीएड के साथ जिन्होंने पेपर वन में सीटेट किया हुआ होगा वही चल पाएंगे। इसमें ये डाउट बहुत आने वाला है आगे कि पेपर टू वाले भी एलिजिबल होंगे क्या? जी नहीं, क्योंकि प्राइमरी के लिए लेवल वन होता है सीटेट का, तो पेपर वन आपने सीटेट का क्लियर किया हुआ हो पहले से, आगे नहीं कि अभी आपका पेपर होगा तब की बात नहीं है, क्योंकि जो क्वालिफिकेशंस हैं वो आपकी पूरी ही चाहिए। ऐसा नहीं है आप अपीयरिंग में अभी बीएड कर रहे हैं तब भी भर देंगे, वो वाला सीन नहीं है। डिप्लोमा या डिग्री आपकी, यानी बीएड या फिर बीएलएड, डीएलएड, व्हाटएवर, डिप्लोमा हो डिग्री हो दोनों चलेंगे। प्लस एक आईसीटी का जो आपका कोर्स है आपने कंप्यूटर में किया हुआ हो ट्रिपल सी का, लेकिन ये अभी इसकी जरूरत नहीं है। Eligibility के टाइम पे जब पेपर आपके चेक होंगे, आप फाइनल सेलेक्ट हो चुके होंगे, तब इसको चेक किया जाएगा, उससे पहले आप कर लीजिएगा। अभी आपके पास एक डिप्लोमा है, डिग्री है, प्लस सीटेट पेपर वन क्लियर है, बात खत्म। इसकी चिंता बाद में करनी है या इस दौरान कर लेनी है, ठीक है ना। तो ये इंपॉर्टेंट बातें हैं। पैटर्न की भी अभी हम बात करेंगे, इसमें लैंग्वेज भी कई सारे सब्जेक्ट हैं जो पंद्रह के आसपास आई थिंक सब्जेक्ट हैं जो पूछे हुए हैं, और समझते हैं कहानी क्या है। <clears throat> यही मुख्य बातें हैं जो मैंने आपको ऑलरेडी बता दी हैं। वैकेंसी बहुत ज़्यादा नहीं है बट ठीक है, तीन सौ भी हैं, और अगर आप अच्छे से प्रिपेयर कर लेते हैं और चंडीगढ़ जाने को तैयार हैं तो फिर कोई बुरी बात नहीं है। डेढ़ सौ नंबर का पेपर होगा मिनिमम, अगर आप साठ नंबर लेके आए और उसके बाद जो भी होगा मेरिट बनेगी, इंटरव्यू है नहीं, मजे की बात तो ये, ठीक। तो समझते हैं, ये बात भी मैं आपको बता चुकी हूँ। जनरल की वैकेंसी डेढ़ सौ है, इसके अलावा S C, S T, O B C जो भी भारत भर में आ, तरीके हैं कि भाई अगर एससी से हैं तो इतने साल का रिलैक्सेशन, तो वो आपको अपना जो वेबसाइट पे डीओपीटी जो भी इनके रूल्स जारी करता है वो आप देख सकते हैं वहां से जाके कि आपको कैटेगरी का बेनिफिट मिलेगा या नहीं। पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ के लिए कोटा है, तो इन्होंने वेबसाइट भी दी हुई है, यहाँ आप अपनी चंडीगढ़ की वेबसाइट पर जाकर के चेक कर सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें एसेंशियल क्वालिफिकेशन, अगेन वही डीएलएड या जेबीटी जिसको हम कह देते थे पहले, कहीं से भी आपने देश भर में किया हो जो रिकॉग्नाइज्ड हो, साथ में सीटेट का पेपर पास, अपीयरिंग नहीं है ना, graduation at least fifty percent marks plus BEd आपका, ठीक है। तो ये एक बात क्लियर हो गई।
बेसिक सी बात है, और कुछ ऐसा है नहीं कि जिसमें बहुत ज़्यादा समस्या आपको होनी चाहिए। और ऑब्जेक्टिव टाइप का पेपर है जिसमें ग्यारह सब्जेक्ट हैं, है ना। सब्जेक्ट जो है ग्यारह हैं, ढाई घंटे का पेपर है, डेढ़ सौ क्वेश्चन, और हम ये कहेंगे डेढ़ सौ ही मिनट जो सीटेट में भी रहता है। टाइम अच्छा खासा है। वही जनरल अवेयरनेस जिसमें तीन चार क्वेश्चन करंट अफेयर के, है ना। जैसे आप बाकी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी कोर्स आपने करियर विल पे लिया हुआ हो या फिर आप यूट्यूब से पढ़ते हो, खुद से पढ़ते हो, वही किताबें, वही Syllabus, सारी चीज़ें, बस टेंथ तक का डिफिकल्टी लेवल रहेगा, उससे ज़्यादा मुझे नहीं लगता कि जाएंगे। रीजनिंग एबिलिटी पंद्रह नंबर की, अर्थमेटिक्स पंद्रह नंबर का, अलग से भी मैथमेटिक्स दिया हुआ है फिफ्टीन मार्क्स का। और ये वाले जो सब्जेक्ट हैं जिन पे स्टार मार्क मार्क्ड हैं जो, ये दसवीं के लेवल तक आएंगे, ऊपर वाले नॉर्मल आएंगे अपने, ठीक है। टीचिंग एप्टीट्यूड आपने आज तक कोई भी बैच में पढ़ा है, यूट्यूब से पढ़ा है, नोट्स हैं आपके पास, थोड़ा सा क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर कर लिए, खत्म कहानी। तो ये हैं आपके ग्यारह सब्जेक्ट्स जो इसमें पूछे जाएंगे अलग अलग। एनसीईआरटीज भी आप इनके लिए फॉलो कर सकते हैं। मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स जो हैं आपके फोर्टी परसेंट, डिफिकल्टी लेवल लिखा हुआ है, तो कुछ भी अब नया नहीं है, ये बात जो है मैं आपके साथ कर चुकी हूँ। एज लिमिट की भी बात मैंने बता दी आपको, इक्कीस से सैंतीस वर्ष, एक जनवरी को। अगर आप कैटेगरी से हैं तो एक बार जो चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट है वहाँ पे जाकर के चेक कर लेंगे कि आपकी कैटेगरी वहाँ लिस्टेड है या नहीं और किस हिसाब से आपको रिलैक्सेशन मिलेगा, ये आप थोड़ा सा देख लेंगे। तो अभी के लिए इतना ही रखते हैं बस। अपने जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं स्कैंड कॉपी उनकी रखिए तैयार, चाहे वो सीटेट का सर्टिफिकेट हो, चाहे वो आपका बीएड का हो, चाहे ग्रेजुएशन का हो, चाहे टेंथ का हो, ताकि आप फॉर्म बीस जुलाई को पहले ही दिन अपना भर के निश्चिंत हो जाएं, अपनी तैयारी मस्त तरीके से करें। अगले तीन महीने से पहले तो पेपर क्या ही होगा, तो आप खुद को एक टारगेट दे सकते हैं कि भाई तीन महीने दबा के पढ़ाई करनी है, सामने नौकरी है और इंटरव्यू इंटरव्यू भी है नहीं। इसमें बस एक कैच है कि दस नंबर की या पंद्रह नंबर की I think Punjabi language भी है, क्योंकि चंडीगढ़ है तो, तो उधर रीजनल लैंग्वेज को उन्होंने पूछा हुआ है, तो इसमें या तो आपको पंजाबी आती हो, नहीं तो आप बाकी सेक्शंस में उतना ज़्यादा स्कोर कर लें कि वो चीज़ कवर हो जाए, है ना। चलिए खैर आज के लिए इतना ही, कल मिलेंगे। और लाइक शेयर सब्सक्राइब आप कर दीजिएगा अगर ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई हो। इसके अलावा कोई भी डाउट हो इस वैकेंसी से रिलेटेड तो वो आप पूछ लीजिएगा कमेंट करके। धन्यवाद, thank you so much, take care, bye bye, good night. Sunday है कल। कल।